जैसे कि उसने कार यह उनारचित सू समाचा और उसका ग्यारा अध्या है उसका 25 पर्द में और 26 पर्द में कार उनुर्थान और जीवन मैं ही हूं जो कोई मुझ पर विश्वास करता है वा यदि मर भी जाए तो भी जियेगा और जो कोई जीवित है और मुझ पर विश्वास करता है वा अनन्त का अग नाम देगा तो यह प्रभू ने हमारे साथ प्रतिग्याई की है और प्रभू की सारी प्रतिग्याई उसी में हान और आमीन के साथ है उसने प्रकासित वक्या एक अठारा में हमारे पास यह साबित कर गवाहिए दे रहा है कि मैं मर गया था और अब देख मैं जुगान यूग जीवता हूं और अधोलों की कुजिया मेरे ही पास है और जितनों ने आज इसुमसी पर विश्वास किया जो आज उस पर विश्वास करते हैं ओ के लिए ये व्रित्यू का कोई भी मैं ने आज भी जो लोग उस पर विश्वास करते हैं तो प्रियों हमें जो है आज भी अगर हमारे पास ये समय है तो आज हम प्रभू के साथ समय बिताएं आज हम प्रभू के साथ अपने सम्मत को नए सिरे से अस्थापित करें प्रभू इस जो धर्मियों के लिए नहीं आया वो गुनेगार लोगों के लिए और हम जैसे गुनेगार लोगों के लिए उसने मिलितियों को सहा और उस पर विजय पाई है और इसलिए हमें आज क्या कर अगर आप उस जीवन का अनुभाव को इस लोगडाउन में मैसूस करना चाहते हैं तो अपने सारे गुनाहों को आज प्रभु के सामने करा हैं और माने कि प्रभु मैंने ये पाप किया, मैंने वो पाप किया, मैंने ये भी किया, मैंने वो भी किया और उन सब लोगों से जिनका मैंने आपने दिल दुखाया है उन सब से आज मापी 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 आज ये समय है और जब अब ये सब कुछ कर लेगे तो निश्चय प्रभू आपके जीवन में आएगे परमिश्वर का संबन आपके साथ एक नए सिरे से स्थापिट हो जाएगा और आज ही आप उस पुनुर उठान को अपने जीवन में महसूस कर पाएगे और हमें महसूस करना चाहिए क्योंकि अपने विश्वास किया तो आप क्या है कि आप उसके साथ मर गए गाड़े गए और आप क्या होगे उसके साथ जीवी उटे है और जैसा कुनुसियों की पत्री उसका तीन अध्या उसका पहले पद में लिका है अता जब तुम मसी के स साथ जिलाए गए तो स्वर्ग्य वस्तूओं की खोज में रहे जो क्या है और जैसा परमिश्वर का बचन कहता है पहला कुरूंते उसका दो पर उसका नौव में दो अध्या उसका नौव में जो बाते आँख ने नहीं देखी और जो तान नहीं सुने और जो बाते मनुस के चीट में नहीं चड़ें वे ही है जो परमिश्वर ने अपने प्रेम करने वालों से कि अ प्रयो हमने ना तो उस्वर्ग्य वस्तों को कभी देखा है ना हमने उसके बारे में कभी कल्पना किया है और ना ही वह मारे दिमार में 시작 जीत में कभी आये हैं और पर्मिश्वर ने हैं ऐसे ही हमारे लिए उन वस्तुओं को रखा है उन बातों को रखा है इस समय हम उन बातों की और अपना ध्यान लगाए और उन बातों की और जो है उन आसाओं को जो है पूरा करने की और जो है हम फास लगाए और जब हम किसी व वो वस्त्वे हमारे जीवन में आए तो आज हम जो है वो जतन करे की जो है आज हम प्रभू के साथ अपने संबंद को अस्थापित करें और प्रभू के संबंद जो है हमारा प्रभू से हमारा संबंद नया बनता जाए हम दिन प्रती दिन जो है हमारे और प्रभू के संबंद में जो है वो नयापन आये और रोज दिन हम उस आनन्द को महसूस करें जो की हमें प्रभू की उपस्तिती में होता है परमिस्वर की उपस्तिती में आनन्द की भरपूरी है सच्पुछ हाप्रियो आज हम इस आनन्द को महसूस करें और ये पुनोरुथान का पर जो हम मना रह हम सब के लिए आसिस का कारण बने और आत्मिक आसिस का बने और हम आत्मिक जीवन में आगे बढ़े अनन्त जीवन में हम परवेश करने वाले हो सके परमेश्वर आज के बचेंद के द UM सब कोहतायस से आसिस दे आमन